एक छोटे से गाव में, जिसमें अंधेरे जंगल घेरे थे, वहां रहने वाली एक सुन्दर सी लड़की नामक विद्या थी. उसकी हर हसी गाव वालों को बहुत खुश कर देती थी, लेकिन एक दिन उसका जीवन पूरी तरह से बदल गया. गाव में चर्चा हो रही थी कि जंगल में राद को एक रहस्यमय शक्ति का राज्य है, जिसे कोई नहीं देख सकता था, लेकिन उसका आधी बूंदों का असर हर जगह था. विद्या ने यह सुनकर ध्यान नहीं दिया और जंगल की ओर बढ़ती गई, नींद में खो जाने वाले संगीत से चौकाने वाले अध्भुत ध्वनियों की ओर. राद के अंधेरे में एक रहस्यमय रूप से विद्या के सामने आया, रूप में एक खौफनाक वेम्पायर का. वेम्पायर का चेहरा सावला था, लेकिन उसकी आँखें कुछ अध्वितीय थी, जो विद्या को अपनी ओर खीच रही थी. विद्या डर के बावजूद अजीब रूप से खिली हुई महक और आकर्शन महसूस करने लगी. वेम्पायर ने अपनी लाजवाब बातचीत और मनमोहक आँखों से उसे आकर्शित किया. धीरे-धीरे विद्या और वेम्पायर के बीच एक अनोखी मोहबबत का रिष्टा बनने लगा. उनकी मुलाकातें रात के अंधेरे में होती थी, जब जंगल की राजजी बातों ने उनके बीच एक अलग दुनिया खड़ी कर दी थी. लोग गाव में इस अजीब मोहबबत की अफवाहें सुनने लगे, लेकिन विद्या और वेम्पायर को खुशी थी कि वे एक दूसरे को पाँ चुके थे. उनका प्यार दुनिया भर की सारी चुनोतियों और विरोधों के बावजूद बढ़ता गया. वेम्पायर की आत्मा ने उसे एक अद्वितीय शक्ति से युक्त कर दिया था, जिससे उसने गाव की रुहानी सुरक्षा को बनाए रखने का कारण बना लिया था. उनकी प्रेम कहानी गाववालों के बीच मिथक बन गई थी, जिसमें वे एक दूसरे की मोहबबत का सामनजस्यक नमूना बन गए थे. एक दिन गाव में आई एक बड़ी आपत्ति ने सभी को भयानक हकीकत से मुकाबले करने पर मजबूर किया. गाव वाले ने जाना कि एक भूतिया राजा अपनी भूतिया सेना के साथ गाव की ओर बढ़ रहा था, जिसने उन्हें खत्रे में डाल दिया था. राजा का इरादा गाव को नश्ट करने का था ताकि वह वहां का सारा संसार अपने अंधेरे साएं में लपेट सके विद्या और वैम्पायर ने एक दूसरे के साथ मिलकर उस बड़े आतंकवादी राजा से लड़ने का निर्णाए लिया उनका प्यार उन्हें अनूठा बना रहा था लेकिन इस बार वह इसका सामना कर रहे थे जो उनके प्यार को खत्रे में डाल सकता था राजा की भूतिया सेना ने गाव के चारों ओर आक्रमन कर दिया और गावववालों को बहुत खत्रे में डाल दिया इस हत्यारे के राजा के सामने विद्या और वेंपायर ने एक अद्वितीय योजना बनाई उन्होंने अपनी आत्माओं को मिला दी और एक अद्भुत शक्ती उत्पन्न की विद्या ने अपने सुंदर आवाज से गाम वालों को संबोधित किया और उन्हें विश्वास दिलाया कि उनका प्यार उन्हें हमेशा सुरक्षित रखेगा विद्या और वेंपायर ने मिलकर उस भूतिया राजा के सामने खड़ा हो गया और एक बहुत ही भयानक लड़ाई शुरू हुई उनकी आत्माओं की शक्ति ने उन्हें अद्वितिय बना दिया था और वे राजा की सेना को हरा दिये इस युद्ध में राजा को हराने के बाद विद्या और वेंपायर ने गाम को शांती और सुरक्षा की वापसी दिलाई गाव वालों ने उन्हें हीरो माना और उनके प्यार की कहानी ने गाव को एक नए सफलता की उंचाईयों तक पहुचाया इसके बाद विद्या और वैम्पायर ने एक दूसरे के साथ अपना जीवन बिताना जारी रखा और उनका प्यार गाउवालों के दिलों में हमेशा के लिए बसा रहा आपको ये वीडियो कैसा लगा? क्रिपया अपनी राय और अनुभव हमसे साजा करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद